नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
राज्य के पास सीमित संसाधन, चुनौती से निपटने के लिए केंद्र करे सहयोग। केंद्र और राज्य सरकार के बीच बेहतर समन्वय से विकास की गति को तेज करने के उद्देश्य से नीति आयोग के सदस्यों ने सी एम हेमंत सोरेन से साथ चर्चा की। श्री सोरेन की अध्यक्षता में राज्य के विकास से संबंधित विषयों पर नीति आयोग की टीम के साथ उच्च स्तरीय बैठक में विस्तार से चर्चा हुई। वहीं इससे जुड़ी योजनाओं और नीतियों के निर्माण और निर्धारण में नीति आयोग की अहम भूमिका है। नीति आयोग के सदस्य वी के पॉल के नेतृत्व में आठ सदस्यीय टीम तथा वर्चुअल माध्यम से जुड़े केंद्र सरकार के वरीय पदाधिकारियों के साथ विभिन्न विभागों से जुड़े मसलों पर सकारात्मक विचार विमर्श हुआ। झारखंड में इक्कीस सितंबर तक बारिश। बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात का असर पूरे झारखंड पर पड़ा है। बुधवार को भी रुक रुक कर बारिश हो रही है। बता दें, लगातार बारिश से लोहरदगा में दर्जनों घर गिरे हैं। वहीं कोयल नदी का जलस्तर बढ़ने से आवागमन प्रभावित हुआ है। बता दें, आगामी इक्कीस सितंबर तक राज्य के कई जिलों में बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। इस चक्रवात का असर पूरे राज्य में दिखने को मिला है। रांची के बुड्डू में बना हाराडीह पुल ध्वस्त। रांची जिला अंतर्गत बुड्डू तमाड़ सीमा पर कांची नदी के ठेह बुढ़ाडीह हाराडीह पर चौदह करोड़ की लागत से बना पुल ध्वस्त हो गया है। बता दें, इस पुल के ध्वस्त होने से दर्जनों गांव का जहां संपर्क टूटा, वहीं आवागमन भी पूरी तरह से बाधित हो गई। मेसर्स एन पांडे कंस्ट्रक्शन ने इस पुल का निर्माण कराया था। बता दें, बुड्डू प्रखंड के बूढ़ाडीह हाराडीह घाट पर कांची नदी पर चौदह करोड़ की लागत से बना पुल बुधवार को दोपहर बाद पूरी तरह से ध्वस्त हो गया। झारखंड में कक्षा छः से ऊपर के स्कूल खुलेंगे। झारखंड में कोरोना संक्रमण के कम होते मामलों को देखते हुए हेमंत सरकार ने कक्षा छः से आठ तक के स्कूल खोलने पर अपनी अनुमति दे दी है। वहीं कक्षा पाँच तक अब भी ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। इससे पहले क्लास नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल खोलने की अनुमति दी गई थी। बता दें, मंगलवार को सी एम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में क्लास छः से आठ तक के स्कूल खोलने पर सहमति दी गई है। बाबा मंदिर में ई पास से एंट्री, सोलह से रजिस्ट्रेशन, सत्रह सितंबर से करे दर्शन। बाबा बैद्यनाथ मंदिर में गुरुवार से नहीं शुक्रवार से आम श्रद्धालुओं के लिए खुलने की संभावना है। बता दें, जिला प्रशासन ने ई पास के लिए जो वेबसाइट में व्यवस्था की है उसके अप्रूवल के लिए एन आई सी को भेज दिया गया है। अप्रूवल मिलते ही वेबसाइट का लिंक शेयर कर दिया जाएगा। लिंक सार्वजनिक होते ही आम श्रद्धालु बाबा मंदिर में जलार्पण पूजा के लिए ई पास का अपना रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। यह जानकारी डी सी मंजूनाथ भजंत्री ने दी है। उन्होंने बताया कि बाबा बैद्यनाथ मंदिर में रोजाना सुबह छः बजे से शाम चार बजे तक आम श्रद्धालु को प्रवेश मिलेगा। वहीं हर दिन दस घंटे पट खुले रहेंगे।
आज से खुल जाएगा मां छिन्नमस्तिका मंदिर। झारखंड की हेमंत सरकार द्वारा धार्मिक स्थलों को खोलने का निर्देश दिया गया है, जिसको लेकर एक सौ छियालीस दिनों बाद सोलह सितंबर से रामगढ़ के रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका देवी के मंदिर को आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया जाएगा। इसको लेकर मंदिर न्यास समिति द्वारा व्यापक तैयारी की गई है। मंदिर की साफ सफाई किया गया है। वहीं शर्तों के साथ श्रद्धालु माता का दर्शन कर पाएंगे। भारत का एकमात्र भेड़िया अभ्यारण्य लातेहार। वैश्विक महामारी कोरोना को लेकर देश में वर्ष दो हज़ार बीस व इक्कीस में कई माह तक लगाए गए लॉकडाउन में लोग अपने घरों में रहे, जिससे मानवीय गतिविधियां सीमित हो गई थी। इस दौरान लातेहार जिले के महुआडांड़ स्थित देश के एकमात्र वुल्फ सेंचुरी में भेड़िया की बहार रही। इनकी संख्या बढ़ गई है। बता दें, यह खुलासा पलामू बाघ परियोजना की नियमित ट्रैकिंग से हुआ है। समस्याओं के हिसाब से बने कार्य योजना, एस सी एस टी के लिए हो अलग नीति, सी एम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य की समस्याओं और जरूरतों के हिसाब से नीति तैयार करने की बात कही है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में बुधवार को रांची में नीति आयोग की बैठक के दौरान राज्य के विकास से संबंधित विषयों पर विस्तार से चर्चा हुई। इस क्रम में समस्याओं का समाधान तलाशने की कोशिश की गई। इस दौरान बाईस विभागों की ओर से दिए गए प्रस्तावों और मुद्दों पर चर्चा हुई। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि संघीय ढांचा होने के कारण केंद्र और राज्य सरकार के बीच बेहतर समन्वय से विकास को गति दी जा सकती है। समस्याओं का बेहतर समाधान भी निकाला जा सकता है। इससे जुड़ी योजनाओं और नीतियों के निर्माण और निर्धारण में नीति आयोग की अहम भूमिका है। दुमका में स्थापित होगा झारखंड का पहला हर्बल पार्क। दुमका में झारखंड का पहला हर्बल पार्क स्थापित किया जाएगा। बता दें, कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने इस दिशा में प्रयास शुरू कर दिए हैं। पार्क की स्थापना का उद्देश्य राज्य में हर्बल खेती के साथ साथ इससे जुड़े उद्योगों के लिए अवसर सृजन करना है। अध्ययन, अनुसंधान और पर्यटन को भी इस पार्क की स्थापना से बढ़ावा मिलेगा। बता दें, हर्बल पौधों की खेती और उपयोग को लोकप्रिय बनाने की कोशिश की दिशा में यह प्रयास शुरू किया गया है। इससे हर्बल क्षेत्र में अस्थायी आजीविका को भी बढ़ावा मिलेगा। झारखंड में दस नए केस मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से एक, धनबाद से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, लोहरदगा से एक, खूंटी से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ दस है। भारत में तीस हज़ार तीन सौ छियालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख छत्तीस हज़ार सात है। मतांतरण के खिलाफ राष्ट्रीय स्तर पर आवाज़ उठाने की जरूरत। झारखंड और छत्तीसगढ़ के जनजातीय समाज के विभिन्न सामाजिक संगठनों की बैठक रांची के एच ई सी सेक्टर तीन स्थित सरना स्थल पर बुधवार को हुई। बैठक में उपस्थित सभी लोग ने एक स्वर में जनजातीय समाज के मतांतरण में लगे लोगों से बचने की अपील की। कहा कि यदि अभी हम नहीं चेते तो आने वाले समय में जनजातीय समाज की स्थिति और खराब हो जाएगी, मिशनरियों का वर्चस्व बढ़ता जाएगा। इसके साथ ही जनगणना में अलग धर्म कोड को भी सभी लोगों ने नकार दिया है।
डी वी सी बकाया का मामला नीति आयोग की बैठक में। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को नीति आयोग के सदस्यों के साथ उच्च स्तरीय बैठक के दौरान डी वी सी का बकाया अट्ठाईस सौ पैंतालीस करोड़ रुपए केंद्र सरकार द्वारा काटे जाने का मुद्दा उठाया है। सी एम सोरेन ने कहा कि इसके अलावा बाईस सौ करोड़ और रुपए काटने की बात आई है। राज्य सरकार ने नीति आयोग के माध्यम से केंद्र सरकार से डी वी सी के मसले का समाधान निकालने तक राशि नहीं काटने का आग्रह किया है। यह जानकारी मुख्यमंत्री ने बैठक के बाद प्रोजेक्ट भवन में पत्रकारों को दी। दोनों तरफ से संघीय ढांचा को मजबूत करने पर जोर दिया गया। महीने के पच्चीस तारीख को होगी विद्यालय प्रबंधन समिति की बैठक। राज्य के प्राइमरी और मिडिल स्कूलों के विद्यालय प्रबंधन समिति की बैठक हर महीने के पच्चीस तारीख को होगी। इसमें विद्यालय प्रबंधन समिति के सदस्य और शिक्षकों को वैसे बच्चों जो अब तक स्कूलों में नामांकन नहीं करा सकते हैं, उन्हें पंद्रह दिनों में नामांकित करने का निर्देश दिया जाएगा। बता दें, इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने फिर से सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को निर्देश दे दिया है। बैठक के लिए पूर्व के सभी सदस्यों को सूचना दी जाएगी। जनजातीय समुदाय के हित में नहीं है अलग सरना आदिवासी धर्म कोड की मांग। धर्मांतरण और अलग धर्म कोड मुद्दे को लेकर बुधवार को धुरवा में झारखंड और छत्तीसगढ़ के विभिन्न सामाजिक संगठनों की बैठक हुई। इसमें जनजातीय समुदाय के लिए मांगी जा रही अलग धर्म कोड पर मंथन किया गया। बता दें, झारखंड आदिवासी सरना विकास समिति धुरवा के अध्यक्ष मेघा उरांव ने कहा कि जनजातीय समुदाय के लिए अलग सरना आदिवासी धर्म कोड की मांग हमारे हित में नहीं है। अलग धर्म कोड की मांग करने वाले संगठनों को आत्ममंथन करना चाहिए। उन्होंने कहा कि कैथोलिक चर्च द्वारा सरना धर्म कोड का समर्थन और मांग करना हमारे हित के लिए नहीं बल्कि अपने हित के लिए कर रहे हैं, ताकि आदिवासी और ईसाई में कोई अंतर और फर्क नहीं रहे। नमाज कक्ष पर विवाद उचित नहीं था स्पीकर। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने ट्वीट कर नमाज कक्ष को लेकर उठे विवाद पर कहा है कि सदन सर्वोपरि होता है। नमाज रूप को लेकर उठे विवाद के बाद सर्वदलीय कमेटी गठित की गई है। जिस तरह से इस मुद्दे पर विवाद खड़ा किया गया वह उचित नहीं था। उनकी वेदना उनके मन में है। आसन पर आक्षेप लगाना सही नहीं है। आसन की उम्र बहुत लंबी है। रिम्स इमरजेंसी के दोनों वेंटिलेटर फुल। रिम्स इमरजेंसी में वेंटिलेटर और ऑक्सीजन की कमी के कारण बुधवार को मरीजों को इलाज के लिए करीब तीन घंटे तक इंतजार करना पड़ा। बता दें, इस दौरान मरीज कार्डियक एम्बुलेंस में ही इलाज के लिए इंतजार करता रहा। सड़क हादसे में घायल अब्दुल कलाम को वेंटिलेटर की आवश्यकता थी। रिम्स की इमरजेंसी में वेंटिलेटर खाली नहीं था, जिस कारण प्रतीक्षा करते रहना पड़ा।
रांची से ट्रेन से पचास प्रतिशत अनुदान पर भेजा जाएगा कृषि उत्पादन। रांची के किसानों की फसल और उद्यानिकी को बाजार दिलाने को लेकर जल्द ही विशेष रेल सेवा शुरू की जाएगी। किसानों की फसल को रेलवे पचास प्रतिशत अनुदान पर गंतव्य तक पहुंचाएगी। इस मसले पर चर्चा को लेकर बुधवार को कांके रोड स्थित जिला कृषि कार्यालय सभागार में बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता जिला कृषि पदाधिकारी विकास कुमार ने की। मुख्यमंत्री आज फूलो झानो में लेंगे हिस्सा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन सभागार में फूलो झानो आशीर्वाद अभियान के अंतर्गत आजीविका उपलब्धता कार्यक्रम में भाग लेंगे। कार्यक्रम में हड़िया दारू निर्माण एवं बिक्री का कार्य छोड़कर सम्मानजनक आजीविका से जुड़ी महिलाएं अनुभव साझा करेंगी। बता दें, मुख्यमंत्री एवं ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम इस अवसर पर विभिन्न जिलों के फूलो झानो आशीर्वाद अभियान के लाभुकों से ऑनलाइन संवाद भी करेंगे। झारखंड में दुर्गा पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी। कोरोना संक्रमितों की संख्या में कमी को देखते हुए हेमंत सरकार ने दुर्गा पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी किया है। इस गाइडलाइन के तहत जहां पंडाल बनेंगे लेकिन श्रद्धालुओं की एंट्री शर्तों के आधार पर होगी, वहीं दूसरी बार भी मेला का आयोजन नहीं होगा। बता दें, मंगलवार को सी एम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक हुई। इस बैठक में दुर्गा पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी किया गया। कर्मा पूजा, भाई बहनों का त्यौहार कर्मा एवं एकादशी पर्व की तैयारी में लोग जुट गए हैं। बता दें, हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़का गांव में करीब पाँच हजार अखाड़ों में कर्म की पूजा होगी। विवाहित बहनें अपने अपने ससुराल से कर्मा पूजा करने के लिए बड़का गांव मायके पहुंचने लगी है। इन दिनों सुबह शाम लोकगीत व कर्मा गीत से क्षेत्र गुंजयमान हो रहा है। बता दें, कर्मा पर्व एवं एकादशी करने वाले भाई बहनों संजोग के दिन नदियों में जाकर स्नान करेंगे। इसके बाद अपने अपने कर्म के अखाड़ों में पूजा अर्चना करेंगे। गढ़वा पी एच ई डी विभाग के कैशियर घूस लेते गिरफ्तार। एंटी करप्शन ब्यूरो पलामू की टीम ने बुधवार को गढ़वा में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के कैशियर त्रिलोचन प्रसाद को रंगे हाथ रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। बता दें, त्रिलोचन प्रसाद की गिरफ्तारी पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के कार्यालय से हुई है। टेंडर निर्माण के एग्रीमेंट के लिए घूस लेने के आरोप में श्री प्रसाद की गिरफ्तारी हुई है। गुमला शहर के रिहायशी इलाके गोकुल नगर में बाल मजदूर मुक्ति संस्थान के संचालक मिथिलेश कुमार साहू, जिनकी उम्र पैंतीस वर्ष है, की दिन दहाड़े हत्या कर दी गई है। बता दें, अपराधियों ने पहले गोली मारी, फिर गला रेत दिया। घटना मंगलवार की सुबह दस बजे की है। मृतक का घर डुमरी प्रखंड के जयरागी गांव में है, परंतु वह पाँच माह से गोकुल नगर में कार्यालय खोलकर अपना एन जी ओ चला रहा था।
झारखंड में क्षेत्रीय कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होगा लागू। जल्द ही झारखंड में क्षेत्रीय कॉर्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लागू किया जाएगा। इसे लेकर सरकार तैयारी कर रही है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को रिम्स में आयोजित नेत्रदाताओं के सम्मान समारोह में उन्होंने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि दान किए हुए कॉर्निया का सही इस्तेमाल हो और ज़रूरतमंदों को कॉर्निया मिल सके, इसे लेकर हर संभव उठाया जाएगा। उन्होंने रिम्स आई बैंक की तारीफ करते हुए कहा कि यहां के डॉक्टरों और कर्मचारियों के प्रयास से एक वर्ष में चौंसठ दिन नेत्रदान किए जा चुके हैं। जेईई मेंस में रांची के राहुल बने Jharkhand topper. National testing agency ने जेईई मेंस का फाइनल रिजल्ट मंगलवार की देर रात जारी कर दिया है। बता दें, जारी परिणाम के अनुसार डी पी एस रांची के स्टूडेंट राहुल कुमार झारखंड टॉपर बने हैं। इन्हें निन्यानवे पॉइंट नौ नौ दो स्कोर मिला है। वहीं लड़कियों में ग्रेता चक्रवर्ती टॉपर बनी है। इन्हें निन्यानवे पॉइंट नौ चार छः स्कोर मिले हैं। बता दें, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से जारी नोटिफिकेशन में इस बात की जानकारी दी गई है। लोहरदगा पुलिस लाइन में प्रतिनियुक्त जिला बल के पुलिस जवान की मौत हो गई है। बता दें, इस घटना को लेकर पुलिस जवानों ने शोक व्यक्त किया है। मृतक जिला पुलिस बल का जवान रांची जिले के टंगर बसली का रहने वाला था। वह फिलहाल लोहरदगा के बक्सी डिपा स्थित न्यू पुलिस लाइन में मैगजीन गार्ड में प्रतिनियुक्त था। इसकी मौत के बाद शव का पोस्टमार्टम कराकर उसके स्वजनों को सौंप दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.